हेलो दोस्तों दोस्तों क्या आप जानते हो कि 15 अगस्त और 26 जनवरी को झंडा फहराने में क्या अंतर है? चलो हम आपको बताते हैं कि 15 अगस्त और 26 जनवरी को झंडा फहराने में क्या अंतर है। दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस के मौके पर राष्ट्रीय ध्वज को नीचे से रस्सी द्वारा खींचकर ऊपर ले जाया जाता है और फिर खोलकर फहराया जाता है, जिसे ध्वजारोहण कहते हैं। अर्थात इसका मतलब है दोस्तों कि 15 अगस्त को हमारा देश आजाद हुआ था, तो गुलामी की जंजीरों से छूटकर आजादी का जीवन हमारे देश के अंदर आया था। गुलामी की जो जंजीरें थी वो टूट गई थी और आजादी की ओर हम अग्रसर हुए थे। और जो हमने अंग्रेजों का झंडा था उसको नीचे उतारकर हमने अपने भारतीय झंडे को ऊपर फहराया था। इसलिए 15 अगस्त को नीचे से ऊपर की ओर रस्सी द्वारा खींचकर झंडा ले, ले जाया जाता है और फिर खोलकर फहराया जाता है, जिसे ध्वजारोहण कहते हैं। इसके लिए अंग्रेजी शब्द Flag Hoisting का इस्तेमाल होता है। और दोस्तों मैं आपको और बता दूं कि 15 अगस्त को माननीय प्रधानमंत्री जी, जो वक्त के प्रधानमंत्री होते हैं, तो वो झंडा फहराते हैं। जबकि दोस्तों 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस, जिस दिन हमारा संविधान बना था, उस दिन गणतंत्र दिवस के अवसर पर झंडा ऊपर ही बंधा रहता है, जिसे खोलकर फहराया जाता है, जिसे झंडा फहराना कहते हैं। इसके लिए अंग्रेजी का एक शब्द है Flag Unfurling, जिसका Flag Unfurling का इस्तेमाल होता है। दोस्तों मैं और आपको एक नई जानकारी दे दूं कि 26 जनवरी को हमारे देश के माननीय राष्ट्रपति जी झंडे को फहराते हैं। तो ये फर्क है 15 अगस्त और 26 जनवरी को झंडा फहराने का। और आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। और भी अनेकों जानकारी आपको KRISH INFORMATICS YouTube channel पर मिलेंगी। आप KRISH INFORMATICS YouTube channel को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। थैंक्स दोस्तों।